उज्जन आलोर संसदीक शेत्र के सांसद प्रोफेसर चिंतामणी मालवी द्वारा सुप्रीम कोट का अपमान करने और घरिमा का हनन करने के बाद सपाक्स ने महा महीम राष्ट्र पती के नामिक ग्यापन स्टीम को सौंपा कल अजा मोर्चा के कारिक्रम को संबोधित करते हुए उज्जन आलोर संसदीक शेत्र के सांसद प्रोफेसर चिंतामणी मालवी ने कह था कि सुप्रीम कोट में SCST वर्ग के जज नहीं है जिसके कारण सुप्रीम कोट के फैसले SCST वर्ग के खलाफ आते हैं जबकि भारती निया 255 कर महामहिम राष्टपती महोदय भारत सरकार से मांग की है कि सांसद प्रोफेसर चिंतामणी मालवी को तुरंत पत्से बरखास्त किया जाए और वैधानी कारवाई की जाए उनको जो सुप्रीम कोर्ड के द्वारा निर्णे दिये जाते हैं उससे वो संतुष्ट नहीं है और उनको उन्होंने प्रश्णी चिन्न पेदा कर दिया है जो की निश्चित रूप से नियायलाई की आवमानना की श्रेणी में आता है और इसी वज़े से एक जजम होदय थ तो हमारा एक संसदी पद पे रहते हुए एक समवेधानिक पद पे रहते हुए यदि कोई जवाबदार व्यक्ति इस प्रकार के बयान देता है इस प्रकार के भाषन देता है तो वो उस पद पे रहने के लायक नहीं है उनको बर्खास किया जाना चाहिए प्लस उनके उपर और वेधानिक कारवई की जाना चाहिए इसी आशाय को लेके हमने आज ग्यापन दिया कलेक्टर महदय को जो राष्ट्रपती के नाम दिया है